नमस्कार दोस्तों, आज की जो खबर आपके सामने हम लेकर आने वाले हैं वो दरअसल बहुत ही ज़्यादा खास है, क्योंकि दोस्तों आपको तो पता ही होगा कि दो दिन पहले प्रवासी भारतीय सम्मेलन हुआ था जिसमें नरेंद्र मोदी जी ने हिस्सा लिया था और इसमें बड़े-बड़े नेताओं ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। दोस्तों इनमें से कुछ खास बातें निकल कर आ रही हैं सामने, तो वही हम आपके सामने लेकर आए हैं। तो दोस्तों हमारे वीडियो के अंत तक बने रहिए और मुझे तो आप जानते ही होंगे, मैं हूं आपका शिवम और आप देख रहे हैं DHARMA NEWS। दरअसल इंदौर में हुए प्रवासी सम्मेलन के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से 108 चुनिंदा शख्सियतों का लंच होस्ट किया गया, जिसमें 45 मिनट के इस लंच को खास बनाने के लिए दो महीने तक तैयारी की गई। इंदौर के brilliant convention centre BCC management से लेकर सरकार तक ने देश भर की 500 से ज़्यादा डिशेस चुनी। अंत में गृह विदेश मंत्रालय की मोहर लगने के बाद करीब 38 तरह की डिशेज परोसी गईं। अलग-अलग राज्यों की डिशेस के लिए अलग-अलग शेफ ढूंढे गए। इसमें गुजराती, राजस्थानी, मालवीय, साउथ इंडियन और नॉर्थ इंडियन डिशेस शामिल की गईं। जब हमने इस लंच को फाइनल करने वाले, इसे बनाने वाले और लंच में शामिल हुए लोगों से बातचीत की, इस मेगा लंच के बारे में जब शेफ और स्टाफ को बताया गया तो वो चौंक गए। यह बताया गया कि सिर्फ प्रधानमंत्री ही नहीं, राष्ट्रपति, विदेश मंत्री, मुख्यमंत्री की तरह से अलग-अलग लंच और डिनर दिए जाएंगे, लेकिन प्रधानमंत्री का भोज खास होना चाहिए। इसके बाद शुरू हुई इस लंच को खास बनाने के लिए डिशेज की खोज। अक्टूबर में सरकार से लेकर एक्सपर्ट शेफ तक इसकी लिस्टिंग में लग गए। चैलेंज था कि प्रवासी भारतीय सम्मेलन में क्या परोसा जाए, वो आइटम क्या-क्या होंगे और उसमें प्रधानमंत्री मोदी के होस्ट लंच को कैसे अलग बनाया जाए। इंदौर के सराफा से लेकर मध्य प्रदेश के मालवा, बघेलखंड और गुजरात, राजस्थान समेत देश के अन्य राज्यों की खास डिशेज को लिस्टेड किया गया। इनकी संख्या 500 से करीब पहुंच गई थी। ये लिस्ट प्रवासी भारतीय सम्मेलन के तीन दिन के कुल पाँच लंच व डिनर के लिए थी। इसे अलग-अलग दिनों में बांटना शुरू कर दिया गया ताकि ना किसी टाइम में मीठा ज़्यादा हो और ना कभी तीखा ज़्यादा हो। हर टाइम पूरे देश का मिक्स टेस्ट मिलाना चाहिए। इसी हिसाब से डिशेज को बांट दिया गया। मेन्यू की यह लिस्ट केंद्र सरकार को भेजी गई। वहां से फाइनल मेन्यू आया जिस पर दो महीने तक काम चला। इसमें से करीब अड़तीस डिशेज प्रधानमंत्री के लंच के लिए अलग कर दी गईं। मेनू में रीजनल और लोकल टेस्ट का खास ध्यान रखा गया। इसके लिए इंदौर की शिकंजी और रीवा की कढ़ी शामिल की गई। स्नैक्स में रतनौली गड़ालू थे। अवधी टेस्ट के लिए लखनऊ का पनीर और अवधी कोरमा भी था। इसी तरह नॉर्थ और साउथ इंडियन भोजन भी शामिल किया गया। साउथ और नॉर्थ इंडियन के अलावा गुजराती, राजस्थानी, मालवी और अन्य रीजनल डिशेज के लिए उसके स्वाद को समझने वाले शेफ ही लगाए गए। बीसीसी के हेड शेफ ने कहा कि हमारे पास अलग-अलग राज्यों के छह शेफ हैं जो अपने क्षेत्र की डिशेज में एक्सपर्ट हैं। वे डिश टेस्ट के साथ उसकी इम्पोर्टेंस को जानते हैं।
सारे ध्यान रखा गया था कि उसमें गुजराती भी हो, राजस्थानी भी हो, मालवा का भी कुछ फूड हो, एक कंबाइंड मेनू तैयार किया गया था। प्रधानमंत्री जी का खाना बनाने से पहले हमने उनके दो तीन बार उसको ट्रायल किया था। हमारी टीम को पूरे ब्रीफ किए थे कि टेस्ट में कोई ऊपर नीचे ना हो।
दोस्तों, मुझे तो पता है कि मेरी खबर आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी, तो जल्दी से जल्दी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और सभी जगह शेयर कर दीजिए। और दोस्तों, हमें कमेंट करके बताइए कि इतिहास के किस टॉपिक पर आपको अगली वीडियो चाहिए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी बजा दीजिए, जिससे कि ऐसी खबरें आप तक सबसे पहले पहुँचें। धन्यवाद दोस्तों वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत, जय हिंद की सेना।